Hello friends, my name is Vijay Kumar from Smart English Classes. Friends, आज हम लोग इस सेशन में फिर से एक नया वीडियो लेकर के आया हूँ, Fire and Ice. इस पोएम को रॉबर्ट फ्रॉस्ट ने लिखे हैं। इससे पहले मैं dust of snow के ऊपर एक वीडियो बना चुका हूं, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो जाकर के आप चेकआउट कर सकते हैं। चलिए हम लोग इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जब इस पोएम का जो टाइटल है Fire and Ice, fire का मीन्स मतलब हो गया आग और आइस का मतलब हो गया बर्फ, है ना। चलिए अब यहाँ पर fire का मतलब, अब इस पोएम के हिसाब से अगर हम लोग देखें तो fire का मतलब यहाँ पर बात किया गया डिजायर का, डिजायर का, और आइस का मतलब यहाँ पर जो है वो है हेट। यानी कि fire यहाँ पर डिजायर को डिनोट कर रहा है और आइस यहाँ पर हेट को डिनोट कर रहा है। फ्रेंड्स, इस टॉपिक को पूरा लाइन बाय लाइन पढ़ने से पहले मैं कुछ आपको इस थीम बता दूं ताकि आपको जब लाइन बाय लाइन में पढ़ूंगा तो आपको क्लियरिटी समझ, मतलब क्लियर समझ में आने लगे, अच्छा समझ में आ जाए। चलिए मैं थोड़ा सा यहाँ बात करता हूँ। क्या होता है कि यहाँ पर जो रॉबर्ट फ्रॉस्ट है वो क्या कहते हैं कि आ, कुछ लोग ऐसे लोग हैं दुनिया में, बहुत सारे लोग हैं जिनमें से कुछ लोग कहते हैं कि ये जो दुनिया है वो आग से ख़त्म होगा। अब आग का मतलब आग fire से ख़त्म होगा। अब fire का मतलब क्या है? डिजायर। यानी कि लोगों के अंदर इतना सारा डिजायर है कि वो उस, उस डिजायर को फुलफिल करने के लिए किसी भी हद तक जा सकते हैं और इस वर्ल्ड को फिनिश कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स, अगर किसी इंसान के अंदर अगर कोई डिजायर होता है तो उसको हासिल करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है, किसी को भी मार सकता है। तो यहाँ पर पोएट कहने का मतलब है कि कुछ लोग ऐसा कहते हैं, पोएट ये नहीं कह रहे हैं, पोएट कहते हैं कि कुछ लोग ऐसे हैं जो कहते हैं कि fire से दुनिया खत्म होगा, fire मीन्स डिजायर से, राइट। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जो कहते हैं कि ये जो दुनिया है वो किससे खत्म होगा? आइस से खत्म होगा। आइस मतलब हेट से, नफरत से। अब दुनिया दो ही चीज़ से खत्म हो सकती है, या फिर डिजायर से या फिर हेट से। लोगों के अंदर इतना ज़्यादा डिजायर होगा, इच्छा होगा कि उसको पाने के लिए जो किसी भी हद तक जा सकता है, जिसकी वजह से दुनिया पर खतरा आ सकता है, या फिर नफरत भी इतना है, है ना, कि वो दुनिया को ख़त्म कर सकता है। तो अब यहाँ पर पोएट के हिसाब से क्या कहता है कि पोएट कहता है कि मेरे हिसाब से अगर मैं अपने लाइफ जहाँ तक मैं जिया हूँ, जहाँ तक मैं इस ज़िंदगी को मैं टेस्ट किया हूँ, चखा हूँ, एक्सपीरियंस किया हूँ, मेरे हिसाब से तो भाई मैं उन्हीं लोग के साथ जाना पसंद करूंगा जो कहते हैं कि डिजायर से ख़त्म होगा ये लाइफ, है ना। क्योंकि दुनिया में बहुत सारे ऐसे डिजायर हैं, हर लोग के अंदर डिजायर होते हैं कुछ पाने की, और उस पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते हैं, है ना। तो ये डिजायर से दुनिया ख़त्म होगा। लेकिन पोएट फिर से कहते हैं कि अगर इस दुनिया को दोबारा ख़त्म होना पड़े तो नफरत जो है ना, नफरत, हेट, ये भी इनफ है इस दुनिया को दोबारा ख़त्म होने के लिए, काफ़ी है, है ना। तो चलिए लाइन बाय लाइन शुरुआत करते हैं। Some says the world will end in fire. कुछ कहते हैं कि जो दुनिया है वो एंड करेगा, खत्म होगा fire से। अब fire का मतलब यहाँ पर आपको बता चुके हैं क्या है, डिजायर। मतलब कुछ लोग कहते हैं, ऐसा पोएट की कहना नहीं है, पोएट ऐसा कह रहा है कि दुनिया में कई सारे लोग हैं जिनमें से कुछ लोग कहते हैं कि ये दुनिया किससे खत्म होगा, डिजायर से खत्म होगा। फ्रेंड्स, अब यहाँ पर मैं डिजायर को थोड़ा डिस्कस कर दूं। जैसे मान लिया जाए कि अगर मुझे डिजायर है कुछ पाने का, जैसे अगर मैं बोलूँ कि आ, मुझे एक बंगला बनाने का डिजायर है, एक ऑडी कार खरीदने का डिजायर है, बीएमडब्ल्यू कार खरीदने का डिजायर है, इच्छा है, या फिर मैं मतलब एक ऐसा डिजायर, स्ट्रॉन्ग डिजायर जिसको पूरा करने के लिए किसी भी हद तक कोई भी इंसान जा सकता है, क्योंकि वो पागलपन हो जाता है उस चीज़ को पाने के लिए और किसी को भी वो नुकसान पहुंचा सकता है। तो यहाँ पर पोएट कहते हैं कि कुछ लोग कहते हैं, पोएट के हिसाब से नहीं, पोएट यहाँ पर ये बता रहे हैं, लेकिन ये कहना किसका है, कुछ लोगों का कहना है कि दुनिया जो है वो डिजायर से यानी कि इच्छाओं से खत्म होगा। सम सेज इन आइस, और कुछ कहते हैं कि वो किससे खत्म होगा, आइस से खत्म होगा। अब आइस का मतलब है कि नफरत, तो दुनिया में डिजायर तो ज़्यादा है लेकिन नफरत भी तो है। तो कुछ बहुत सारे लोग में से कुछ लोग कहते हैं Fire से खत्म होगा, कुछ लोग कहते हैं आइस से खत्म होगा। मतलब कि Fire का मतलब डिजायर से खत्म होगा और आइस का मतलब हेट से खत्म होगा, राइट। चलिए अब यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि from what I have tasted of desire, मतलब जहाँ तक मैंने आई टेस्टेड, जहाँ तक मैंने चखा है उस डिजायर को अपने लाइफ में, ये पोएट कह रहे हैं, है ना। I hold with those who favour fire, मैं उन लोगों के साथ जाऊंगा, है ना। वो मतलब पोएट कहते हैं कि मैं उनके फेवर में हूं जो Fire से बोलते हैं ना कि Fire से लाइफ खत्म हो जाएगा, यानी कि डिजायर से खत्म होगा। यानी कि पोएट के हिसाब से जो दुनिया है वो पहली बार वो डिजायर के हिसाब से खत्म होगा, है ना। यानी कि लोगों के अंदर इतना ज़्यादा डिजायर है, इच्छा है कि उसको पाने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकता है और दुनिया खत्म हो सकता है। लेकिन फिर पोएट क्या कहते हैं कि if but if it had to perish twice, देखिए पेरिस मतलब होता है टू डाई, है ना, मतलब मर जाना या टू एंड, तो खत्म हो जाना, यानी कि फिनिश्ड हो जाना। तो क्या कह रहा है कि but if it had to perish twice, अगर दोबारा खत्म होना पड़े, इट मतलब किसको, इस वर्ल्ड को, है ना, अगर इस वर्ल्ड को दोबारा खत्म होना पड़-, पड़े तो I think, मुझे लगता है, यहाँ पर आई कौन है, पोएट, है ना, ये पोएट कौन है, रॉबर्ट फ्रॉस्ट। रॉबर्ट फ्रॉस्ट को लगता है कि उसे पता है इनफ ऑफ हेट, हेट के बारे में, यानी कि रॉबर्ट फ्रॉस्ट को लगता है कि ये जो हेट है, नफरत जो है वो काफी है, है ना, क्या चीज करने के लिए, to say that for the destruction, destruction मतलब होता है टू फिनिश, टू डिस्ट्रॉय, है ना, मतलब खत्म होने के लिए या डिस्ट्रॉय, फिनिश्ड होने के लिए। To say that for destruction ice, अगर दोबारा खत्म होने, होना पड़े तो आइस यानी कि हेट, नफरत भी, है ना, is also great and would suffice, suffice मतलब होता है बी सफिशियंट, इनफ होना, काफी होना। तो कह रहा है कि नफरत भी काफी है, इनफ है, है ना, इस दुनिया को दोबारा खत्म होने के लिए। अब यहां पर मैं समराइज कर दूं इसको। पोएट कहते हैं कि कुछ लोग हैं दुनिया में, बहुत सारे लोग में से कुछ लोग कहते हैं Fire से खत्म होगा भाई, यानी कि डिजायर से खत्म होगा, क्योंकि डिजायर बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है लोगों के सामने, वो कुछ भी कर सकते हैं, है ना, बंगला पाने के लिए वो किसी को भी हद तक, वो किसी का भी जमीन हड़प सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं, है ना। और कुछ लोग कहते हैं कि भाई नफरत से भी दुनिया खत्म होगा, लेकिन पोएट, पोएट क्या कहता है, पोएट का यहाँ पर थॉट है कि पोएट उन लोगों के साथ जाना फेवर करेगा, करता है जो कहते हैं कि डिजायर से लाइफ खत्म, यानी कि दुनिया खत्म होगा डिजायर से, है ना। क्यों? क्योंकि डिजायर बहुत ज़्यादा है लोगों में। लेकिन पोएट ये भी कहते हैं कि अगर दुनिया को दोबारा खत्म होना पड़े तो भाई जो हेट है ना, नफरत, वो भी सफिशियंट है इस दुनिया को खत्म होने के लिए, राइट। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ये पोएट खत्म हो गया। यहाँ पर बात करते हैं राइमिंग स्कीम का।
राइमिंग स्कीम मतलब होता है मिलते जुलते वर्ड। जैसे राइमिंग वर्ड होता है ना, जैसे अगर हम लोग Daily use करते हैं, जैसे हम लोग अपने रीजनल लैंग्वेज में जैसे हम लोग बोलते हैं खाना पीना, है ना, पानी उनी पिया कि नहीं, पढ़ाई वढ़ाई करो, तो पढ़ाई वढ़ाई खाना पीना ये सब क्या है, ये राइमिंग वर्ड है, एक दूसरे से मिलते जुलते वर्ड है, तो राइमिंग वर्ड इसी को बोलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ भी बहुत सारे राइमिंग वर्ड यूज़ किए गए हैं। तो देखते हैं यहाँ पर दो पैराग्राफ है, है ना, एक फर्स्ट पारा दूसरा पारा। अब दोनों पैराग्राफ में देखते हैं कि राइमिंग स्कीम क्या है। जैसे यहाँ पर पहला देखिए क्या राइमिंग स्कीम कहाँ लास्ट में हम लोग देखते हैं, जैसे गाना में भी क्या होता है ना कि लास्ट में जैसे मिलता जुलता वर्ड रहता है, तो उसी प्रकार से यहाँ पर भी आपको यहाँ पर देखना है। जैसे Fire, Fire, यहाँ देखिए Fire हो गया, यहाँ आइस, देखिए Fire Ice नहीं मिल रहा है, लेकिन डिजायर, देखिए सुनिए ध्यान से इसको बोलने की प्रैक्टिस कीजिए, Fire डिजायर, है ना, एक जैसा वर्ड लग रहा है ना, तो जो एक जैसा वर्ड है उसको आप ए मान लीजिए, ठीक है, अलग अलग नाम दे दीजिए। जैसे Fire, Fire को आप मान लीजिए ए, अब यहाँ पर है आइस, अब आइस तो अलग वर्ड है तो इसको मान लीजिए बी। अब देखिए desire, fire desire, fire A माने तो डिजायर भी सेम सुनने में जैसा लग रहा है, इसको मान लीजिए ए, है ना। अब फिर से Fire, देखिए Fire Ice डिजायर फिर Fire, तो इसका फिर से ए हो जाएगा। तो इसको अगर फर्स्ट पारा का अगर राइमिंग स्कीम देखें तो हमारा फर्स्ट पारा में क्या हो जाएगा राइमिंग स्कीम, देखिए मैं यहाँ लिख रहा हूँ, शुरू में था ए, फिर है बी, फिर है ए, फिर से है ए, ये फर्स्ट पारा का हो गया हमारा राइमिंग स्कीम, राइट। अब दूसरा की अगर हम लोग देखें, दूसरा में देखिए ट्वाइस, है ना, तो ट्वाइस को अगर हम लोग ए माने तो ए हो गया ट्वाइस। फिर देखिए हेट, ए अब यहाँ ट्वाइस हेट में कोई मैचअप नहीं है तो इसको बी मान लीजिए। फिर देखिए आइस, देखिए ट्वाइस आइस, यहाँ इसको भी फिर से ए मान लीजिए। फिर ग्रेट, देखिए हेट ग्रेट, तो इसको बी मान लीजिए। सफाइस, सफाइस आइस सफाइस, है ना, ए मान लीजिए। तो इसका राइमिंग स्कीम कितना हो जाएगा, सेकेंड पारा का ए हो जाएगा, फिर हो जाएगा बी हो जाएगा, फिर ए हो जाएगा, फिर से बी हो जाएगा, है ना, फिर से ए हो जाएगा। ये सेकेंड पैराग्राफ का राइमिंग स्कीम है, राइट। तो फ्रेंड्स उम्मीद कर रहा हूँ कि आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आया होगा तो आप लोग दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इस वीडियो को लाइक कीजिए। फ्रेंड्स चलिए फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे कुछ नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए good bye and thanks for watching.